सबी को जाएं दोस्तों आप सबी का हार्दिक सौगत है हमारे यूट्यूब चैनल एक्सप्रेस इंडिया निउस पे तो आज मड़ी इंट्रस्टिंग और एक लेटेस वीडियो देखने वाले हैं भारत के बारे में और जो हाल फिलाल के मुद्दे चल रहे हैं उस पे काफी इंट्रस्टिंग और नॉलेजवल बाते में बताएंगे तो चलिए साथ मिलके ये वीडियो देखते हैं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का बटन जरू पेस कर दें ताकि हम आपके लिए नई और इंट्रस्टिंग वीडियो लाते रहें जैहिंद जैभारत कि यसे यहां पर यहां पे बहुत हैं इंडिया पाकिसदा ने लोगें जरुग और और इरान जाहिदा चैनल लेता है पहली चीज़ Τो तो चाइना की जो ट्रेड है वह वन साइड होगी क्योंकि एरान ऐसा कोई ज्यादा मैनेफेक्चर तो कर नी रहा जो चाइना को चाहिए राइट इरान के बास तेल है और ग्यास है वो चाइना ले ही जाएगा सीपक से खरीद के तो तो डाइट के लिकिन फैक्ट ऑफ ही ब्रेंशनर शुकर शिब्स के नियां निलिंगे साथ हन्ट अब इनिया में मौतार चाहिए जो इंडियादा थींडा यह विजिए दोड़ कि आस यह तूप आज बास यहां फैनल सह प्र्सेंट है तो मिन साइंड़ा किया है तो पार टोड हैं डिया जैना एगन शाषब अगर हम अफगानिस्तान की बात करें तो अभी रिसेंडली वहां के गुर्दवाजे में जो है वो अटैक किया गया और उसके बाद इंडिया ने कहा के इन विजा आप लोग आप जो है वो दे रहें अफगानिस्तान में जो सिख कम्यूनिटी है और अगर कोई हिंदू है चाहे कोई भी आना चाहे तो रिसेंडली पाकिस्तान के पास जो है तक्रीबाद दो लाख जो है अफगानिस्तान से लोग आए और बड़ी मुश्किल होती है इस तरह से अगर कोई आ जाए तो आप लोग इस तरह आप पर कर रहें तो क्या इंडिया इस चीज़ के लिए तैयार है कि वहां से लाखों लोग जो है वो भारत में आजाए अफगानिस्तान से लाखों अफगानी अल्रडी इंडिया में है पाकिस्तान के लिए नैचरल है क्योंकि पाकिस्तान के साथ बॉर्डर है इंडिया के साथ बॉर्डर नहीं आर्जोजी इंडिया के साथ बॉ आफकोस उतने नहीं होंगे उसके आधे भी नहीं होंगे लेकिन यहां पे लाखों है अल्रड़ी लाश्मतनगर में आप चलेए तो आपको लगेगा कि अफगानिस्तान बना हुए वहां पर साकेत में जो दो हॉस्पिटल्स हैं वहां पर अफगानी बढ़े रहते हैं अपना कोई बीज बीज अप्लाइ कर सकता अब यह तो इंडिया का शुरू से रहा है कोई भी अपलाइ कर सकता है तो पहले भी ता अभी को चेंज नहीं करा एंडिया ने देखिए बात यह थी कि 2014 के कट आफ के साथ और थोड़ा सा टाइम लाइन रिलैक्सेशन के साथ जो नॉन पाकिस्तान और भंगलादेश उनके लिए था सी यह जो आप कह रही है ना कि कोई भी अपलाइ कर सकता है कोई तो आज भी मंगोलिया से अपलाइ करते हैं इंडिया रोखेगा तो उसको उसको सिटिजनशिप मिलती है नहीं मिलती वो अलेगा बात है यूर वेलकम तो अपल युष्बटेश की लिए भी मंगोरटी वेलिए डीजशा वेलकम तो इंडिया खुलाइं एंडिया भी अपलाइ कर श्तुर्माइं वो इंडिया दे लिए यू बात की बात हैं लेकिन अपलाइ ऐसा कुछ नहीं है एं कि मुझे मैंने ऐसा कोई पॉलिसी पेपर नहीं पढ़ा ऐसा कोई स्टेट्मेंट नहीं पढ़ा में से वो जैशंकर साथ बोलेंगे या उनका उनकी तरफ से कोई बोलेगा तब जाके हमें पता लगे मुझे तो इसका आइडिया नहीं है लेकिन जहांता कि यह बात है आपने यह काम करता था तो उनकी यह क्यों मार रहे हैं सिक्खों को गैर मुसल्मानों को और यह मुसल्मानों को भी मार रहे हैं ऐसी बात नहीं कि मुसल्मानों को नहीं मार रहे हैं उनसे बड़ी मौबत कर रहे हैं ऐसा नहीं है यह क्यों मार रहे हैं क्योंकि वो इनकी जो आइड जितने भी हिंदु और सिख हैं वहां पर अफगानिस्तान में उनको यहां से बात करें अब तालिबान से बात्ची तिन के शुरू हो गई है इंको लाए और इंडिया में सेटल करा जाए इनको अची तरीका से यहां पर बसाया जाए जाए यहां पर उनको मार देंगे वहां वह बचेंगे नहीं अर्वजी बिल्कुल जी लेकिन के मैंने यह सुना था और पढ़ा था कि क्यूंके इंडिया ने ऐसा काई तो मैंने का अगर इतने सारे अफगानिस्तान से वहां चलेंगे तो किस तरह से मैनेज करेंगे लेकिन साथ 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 यूएस कॉंग्रेस वोम की बात करना भारत के लिए लिए इलान उमर जो है कॉंग्रेसमिन इलान उमर वो शीज़ फिरिंज एलिमेंट ठीक है यह जो लेडी हैं यह राडिकल इस्लामिस्ट हैं यह अल-काइदा सपोर्टर हैं यह उस किसम के लोग हैं जो अमेरिका में रहके अपना मुल्क इनों न अपना मुल्क छोड़ दिया ठीक है ना और अपना मुल्क छोड़ने के बाद यह अमेरिका आ गए लेकिन इनकी आइडियोलोजी वही पुराने वाले मुल्क की रही अमेरिका का कॉंस्टिशन अमेरिका के फ्रीडम्स का इस्तिमाल करके यह अटैक करते हैं एजेंडा इनक अपने बॉर्डर खुलते और सारे के सारे जितने भी मुसलिम्स अल अवर दो वोल्ड हो एमेरिका में आजाएं क्यों आजयें रिख एक मुल्क का अपनी पॉलिसी ओप लिए पर ये लोग है अब एमेरिका का कॉंसिट्यूशन अलाओ करता है अमेरिका का जो लौ है वो अलाओ करता है कि आप ऐसे स्टेटमेंट्स ने तो वो स्टेटमेंट्स जहां तक ईलान इलान उमर को कभी नहीं बोला कि मैडम हमें बहुत डर लग रहा है आप से और आप कर यह कर दे हम तो कह रहे हैं कि एलान उमर क्यों एलान उमर तो बहुत चोटी सी चीज है अब के सब्सक्रांअ मुझे करते हैं जो बार बताता हूं लोग अक्सरे भूल जाते हैं 130 क्रोड भारत में यह пять ही है यह रखी है यह लान उम जयसे चोटे मोटे यह बरसात आएगी तो मैडर करते हैं तो भी कर रही है अभी पाकिस्तान भी तो आई थी एलान उमर इमरान खान से मिली थी और वो पियो के गई थी जिसको आप लोग आजाद कश्मीर बोलते हैं वहां पे भी गई थी और पूरा उसको गुमाय फिर आया मुझे लगा कि पैसे व ओँता है ow वे लेकिन कही न कहीं आप पह नहीं लगता कि आपके अपने देश की भी कोई कमजोरी होती है जिस तरह कि आप क्या मुक्तलिफ कोम है जब ही कोई करता है न इसे तो नहीं कोई बात करेंगा मे बिलकुल कमजोरी है आप बिलकुल ठीक करें है कि हम लोग बहुत अच्छा बनने की कोशिश करते हैं यह इंडियन्स में यह बहुत बड़ी गलती है और भारत को इतिहास गवा है हमारा तारीक गवा है कि हमें बहुत बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ा कि किसी को देखिये शाहीन बाग कभी हो नहीं छीए था इनको पर्मिट करना ही नहीं चाहिए था सरकार ने पर्मिट करा, सरकार ने गलत करा, मैं आपको ओन रेकॉर्ड बोल रहा हूँ, क्या आवाज उठाना उनका हक है, बिल्कुल हक है, लेकिन दिल्ली में दो जगे हैं, डेजिगनेटिट इक रामलीला मैदान है, और एक और जगे है, यह जहां पर वो, अरे हम भी गई आपको बताऊंगा, तो डेजिगनेटिट इन दिल्ली में, जहां पर आप बैठ के प्रोटेस्ट कर लेते हैं, शाहिनबाग वालों ने क्या करा कि यह पूरी सडक रोक ली, विच अन आर्टेरियल रूट, कनेक्टिं यूपी टो डेली, और फर्दर उन तो फरीदाबाद, तो आप यह देखें कि बीच में शाहिनबाग है, यह नॉइडा है, विच इस उत्तर प्रिदेश वराई लिव, और सामने, अगर आप ऐसे चले जाएं, फरीदाबाद है, फिर इधर जसोला है, अपोलो हॉस्पिटल, यह एक आपको जन्पर दिल्ली वाले हों समझ जाएं अप पूरा ट्राफिक यहां से रुग गया, महनो दर महनो, और इसकी खुबसूरती देखें, शाहिनबाग की, डॉनल्ड ट्रम गया, डॉनल्ड ट्रम इंडिया आया, डॉनल्ड ट्रम गया, उसके 24 से लेकर 48 गंटे के अंदर शाहिनबाग का मूब्मेंट खतम हो गया, ख देखने के लिए, आप हमारे चैनल से जोड़ सकते हैं, चैनल पे नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और बेल का बटन जरूर पेस कर दें, ताकि हम आपके लिए इसी इंट्रस्टिंग और नई वीडियो लाते रहें, तो अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन मे लिखकर जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी, तो चलिए, अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक अपना ख्यार रखिये, जै हिंद, जै भारत!